और यहाँ पर हमारी पचास साठ वर्कशॉप चलती हैं। इसी Industry में जो बदलाव नहीं होना चाहिए वो ये है कि भारतीयता रहनी चाहिए। फॉरेन टेक्नोलॉजी को अपना तो लेते हैं, लेकिन फॉरेन कंटेंट को भी साथ साथ अपनाना शुरू करते हैं। तो ऑल इंडिया में रिलीज़ होगी ताल टू बड़ी स्क्रीन पर। Work hard, have patience and believe in your talents.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया और आप देख रहे हैं buzzzooka. और आज बहुत ही खुशी का दिन है और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ उन्हें आपसे इंट्रोड्यूस करने के लिए। जी हाँ, आज हमारे साथ Subhash Ghai सर हैं। सर, कैसे हो आप?
बहुत अच्छा हूँ,
आपको देख के मतलब बहुत लोगों का चेहरा खिल जाता है, आपकी फिल्में याद आ जाती हैं।
thank you.
Uh, sir, celebrate cinema, इसके बारे में हमें कुछ जानना है आपसे। uh, कितना इम्पोर्टेंट है आपके लिए और आजकल के जो बच्चे हैं उनके लिए तो खास करके बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है इस डिस्कशन से जो आप लोग करने वाले हैं।
Whistling Wood में जो सेलिब्रेट सिनेमा फेस्टिवल होता है <clears throat> वो दो हज़ार बारह से हो रहा है, वो दो हज़ार बारह से है। और इसका जो मेन पर्पस है वो ये है कि बाहर के स्टूडेंट्स भी आए, जो विस्लिंग वुड के स्टूडेंट नहीं हैं, लेकिन बाहर से बहुत हज़ारों स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ आते हैं उस फेस्टिवल में। और यहाँ पर हमारी पचास साठ वर्कशॉप चलती हैं, जिसमें acting, direction, music, editing, special effect, सब तरह के कोर्सेज चलते हैं। तो तीन दिन का फेस्टिवल होता है जिसमें पैनल डिस्कशंस, मास्टर क्लासेस, तो एक उनको एक फील आता है बाहर के बच्चों को कि भी सिनेमा के अंदर इतना पढ़ाई करना, एजुकेशन करना ज़रूरी है। आज कुछ भी चीज़ एजुकेशन के बिना आगे जाके निरर्थक है। इसी तो ये तीन चार दिन जो हैं हम लोग पूरी पब्लिक के लिए खोल देते हैं कि जहाँ पर आप पूरी Industry को मिलो, उनको जानो, उनके एक्सपीरियंस समझो। तो सेलिब्रेट सिनेमा का मतलब ये है कि celebrate cinema education, I would say, you know. इसलिए मुझे गर्व है कि ये बहुत सक्सेसफुल रहा है हमेशा।
सर, आप काफ़ी समय से इस Industry में हैं, बहुत सारे बदलाव आपने देखे हैं, लेकिन एक ऐसा बदलाव जो अभी तक इस Industry में नहीं हुआ है वो क्या है?
इसी Industry में जो बदलाव नहीं होना चाहिए वो ये है कि भारतीयता रहनी चाहिए। जो बदलाव होना चाहिए वो ये है कि जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को हम अपने भारतीय कंटेंट को कैसे बताएं। इसी क्या होता है कि हम फॉरेन टेक्नोलॉजी को अपना तो लेते हैं, लेकिन फॉरेन कंटेंट को भी साथ साथ अपनाना शुरू करते हैं। इसलिए हम बाहर की टेक्नोलॉजी को यूज़ करें और अपनी कहानियाँ, जो हमारी सांस्कृतिक कहानियाँ हैं, भारतीय कहानियाँ, उनको बताएं, ये आवश्यकता है।
बहुत सारी सर फिल्में रिलीज़ हो चुकी हैं, जैसे अभी स्त्री टू की हम बात कर रहे थे, सर आपको कैसी लगी थी वो फिल्म?
मुझे स्त्री टू जो है पूरी संपूर्ण फिल्म लगी। एक मासिस की फिल्म है with the touch of class. उसमें स्पेशल इफेक्ट देखो, एडिटिंग देखो, music देखो, डायरेक्शन देखो, राइटिंग देखो, परफॉर्मेंस देखो, सब चीज़ें अच्छी हैं उसके अंदर।
और आज उस हॉल में बैठे हुए लोग छः साल से लेकर अस्सी साल तक के भी लोग हैं, परिवार पूरा देख रहा है। और it is a mass film and it's a very entertaining film and it's a complete film.
Sir, बहुत सारी फिल्में अब एक वो हो गया है कि री रिलीज़ फिल्में हो रही हैं, तो हम आपकी कौन सी फिल्म देख सकते हैं जो री रिलीज़ फिर से हो और फिर से एक बार ऑडियंस के दिलों पे वो छा जाए?
या जनता की डिमांड के और सिनेमा हॉल की डिमांड से अभी हम लोग सत्ताईस सितंबर को ताल टू रिलीज़ कर रहे हैं, री रिलीज़। तो ऑल इंडिया पे रिलीज़ होगी ताल टू बड़ी स्क्रीन पर। मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों ने छोटी स्क्रीन पर देखा हुआ है, लेकिन इसको film को बड़ी स्क्रीन में देखने का ही मज़ा है, क्योंकि ये पूरी film और इसका music जो है बड़ी स्क्रीन के लिए डिज़ाइन किया गया था, जो आज से पच्चीस साल पहले दिखाया गया। और मैं चाहता हूँ कि मैक्सिमम ऑडियंस आए और देखे कि बड़ी स्क्रीन का क्या मतलब है, और सुभाष जी ने इस सिनेमा को और इस film को, ताल को किस तरह से बड़ी स्क्रीन के हिसाब से पिक्चराइज किया है। And I am very happy that they will love it, they will they will definitely love it more what they have seen.
Lastly sir, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एक्टर बनना चाहते हैं, डायरेक्टर बनना चाहते हैं, कास्टिंग डायरेक्टर बनना चाहते हैं, आपकी तरफ से उनके लिए क्या संदेश है, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
Work hard, have patience and believe in your talents.
Thank you so much sir, thank you हमसे बात करने के लिए।